मैं हूँ आयुश्मा और आप देख रहे हैं फिल्मी बीट शीदेवी की मौत बॉलिवुट में ऐसी जगा खाली कर गई है जिसकी भरपाई कर पाना बेहद मुश्किल है शीदेवी बोनी कपूर की नाकेवल पतनी थी बलकि अच्छी दोस्त भी थी इस बात का जिक्र बोनी ने शीदेवी के निधन के बाद जारी बयान में किया था इस बीच ऐसी खबरे आरी हैं कि अमबानी खांदान की बहू ने बोनी कपूर को शीदेवी की याद में कैसा तोफा दिया जिसे देखने के बाद बोनी कपूर फूट फूट करोने लगे शीदेवी के निधन को 13 दिन बीच चुके हैं लेकिन उनके जाने की तकलीफ को कई सारे सेलेब्रिटीज ने सोशल मीडिया पर जाहिर किया फेमस फैशन डिजाइनर मनीश मलोतरो और टीनामबानी कपूर खांदान के करीबी दोस्त हैं शीदेवी के जाने के दर्द को मनीश ने शब्दों में पिरोकर सोशल मीडिया पर शेयर भी किया था हाली में एक लीडिंग में अपसाइट ने शीदेवी से जुड़ा खुलासा किया है प्रिपोर्ट्स के मताबिक टीनामबानी ने शीदेवी की याद में बोनी कपूर को तोफा दिया इस तोफे को देखने के बाद वो अपने आप पर काबू नहीं कर पाए और फूट फूट कर रोने लगे सोर्सेस की माने तो टीनामबानी ने बोनी कपूर को एक सिलवर कलर का पिक्चर फ्रेम दिया है इस फ्रेम में शीदेवी की कई सारी फोटोज हैं जिसे टीना के 61 जनम दिन पर खीचा गया था इस फोटो फ्रेम को देखने के बाद बोनी अपने आसुओं को बिलकुल रोक ना सके इसके साथ ही उन्होंने टीना को शुक्रिया भी कहा आपको बता दे कि महज तेरा दिन पहले ही शीदेवी मुंबाई में टीना मबानी की बर्थडे फंक्शन में शामिल हुई थी टीना और शीदेवी करीबी दोस्त थे इन दोनोंने एक साल 1986 में आई फिल्म भगवान दादा में काम किया था फिल्हाल इस वीडियो में अतना ही टेलिविशन और बॉलिवड की तमाम बड़ी खबरों को जानने के लिए देखते रहे है फिल्मी बीट